परमेश्वर की बड़े नाम की महिमा हो। फिर से आने वाला प्रभु यीशु मसीह के मीठे और पवित्र नाम से सबको जय मसीह की अभिनंदन। ऐसी एक और अनुभव हमारे जीवन में परमेश्वर ने दिया है कि सुबह के टाइम प्रभात मनन में आकर परमेश्वर की वचन से कुछ बातें हम मनन करें। परमेश्वर हमसे आज क्या कहना चाहता है वो हम देखें। पिछले दिनों में हम उत्पत्ति की किताब पैंतीस अध्याय से कुछ बातें हम <clears throat> याद करके आ रहा था, कुछ मनन करके आ रहा था। उसी का अट्ठारह पद तक हमने देखा है। आज हम 19 और 20 पद को देखेंगे। 19 पद में लिखा है, यो राहेल मर गई और एफ्राता अर्थात बेतलहम के मार्ग में उसको मिट्टी दी गई और याकूब ने उसकी कब्र पर एक खंभा खड़ा किया। राहेल की कब्र का वही खंभा आज तक बना है। इधर हम देख सकता है कि राहेल की मृत्यु, राहेल की अंतिम संस्कार, ये दोनों इधर हम देख सकता है। एक विश्वासी के जीवन में हम जानता है कि एक मृत्यु बहुत बड़ा एक बात है, एक अनुग्रह की बात है, क्योंकि इस दुनिया का हर एक तकलीफ परेशानी से हम मुक्त होकर हमारा आत्मा परमेश्वर के पास पहुँचता है। हमारा जीवन में एक उन्नति मिल जाता है, एक प्रमोशन मिल जाता है। उसके बाद हम देख सकता है कि कब्रिस्तान में हमको रखना भी, वो भी हम मृत्यु होने के बाद भी कितना आदर के साथ, कितना अच्छी तरफ से हम वो उन लोगों को कब्रिस्तान में रखता है, मिट्टी देता है। प्रिय भाइयों बहनों, क्योंकि ये शरीर जब प्रभु यीशु मसीह आएगा, हमारा शरीर को पुनरुत्थित होके हम परमेश्वर के साथ, प्रभु के साथ स्वर्ग में विराजमान रहेंगे। इसलिए हमारा मृत्यु एक बड़ी बात है, एक अच्छी बात है, और हमारा बरियल भी एक आदर की बात है। इसलिए हम मसीही लोग, विश्वासी लोग आदर के साथ उसी को अंतिम संस्कार कर रहा है। उनके जीवन में हम देख सकते हैं कि <clears throat> बाकी सब लोग रह रहा है, याकूब रह रहा है, आ, लेया रह रहा है, दोनों आ, दासी लोग रह रहा है, परंतु राहेल क्यों इतना जल्दी चले गया है? हम जानता है कि ये एक हो सकता है याकूब की एक बा, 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 बातों की पूर्तिकरण हो सकता है। हम जानता है कि आ, आ, उत्पत्ति की किताब इकतीस अध्याय उसका बत्तीस पद में जब लाबान की घर का वो मूर्ति को उठाकर राहेल भग रहा था, उसी के पीछे आकर लाबान पूछ रहा है, मेरा वो देव देवताओं को क्यों चोरी करके गया है? जब याकूब बता रहा है कि देख, आपने किसी ने भी तुम्हारा ये चोरी नहीं किया है, परंतु जो किसी के पास वो मिल जाता है वो मरने दो, उसको मरने का अधिकार है, वो मर, मरने वाला ही है। इसलिए हम देख सकते हैं कि हो सकता है याकूब की वो वाणी के हिसाब से राहेल का जल्दी मृत्यु हो गया। उसके बाद उत्पत्ति की किताब तीस अध्याय पहला पद में हम देख सकता है कि याकूब से विनती करता है राहेल, मुझे बच्चा दे, नहीं तो मैं मर जाऊंगी। हे देख कितना एक गंभीर बात इधर रेचल कह रहा है। हो सकता है उसी के कारण ये मृत्यु पहले आ गया है। प्रिय भाइयों बहनों, हम भी हमारे जीवन में बहुत बार क्या करता है, कुछ तकलीफ आता है, कुछ परेशानी आ जाता है, कुछ बीमारी आ जाता है, आर्थिक समस्या आता है, हमारा पति हमारे साथ नहीं देता है, हमारा पत्नी हमारे साथ नहीं देता है, बच्चे हमारे साथ नहीं देता है, माता पिता हमारा साथ नहीं देता है, ऐसी ऐसी बहुत सारी समस्या है। जब हम भी हमारे मुंह से ऐसी बताता है, प्रभु मुझे उठा ले, प्रभु मैं जीना नहीं चाहता है, मुझे मरने दो, नहीं तो मैं मर जाऊंगा, ऐसी ऐसी बातें हमारे मुंह से भी निकलता है। प्रिय भाइयों बहनों, गलती से भी हम हमारा मुंह से ऐसी गंदगी बातें ना निकाले, हो सकता है उसी के कारण परमेश्वर ने जल्दी हमारा मृत्यु दिएगा। राहेल को हो सकता है इसी कारण ये मृत्यु आगे होगा, पर कभी भी ऐसी हमारे जीवन में ना आए। उसके बाद हम देख सकता है कि उसी को अंतिम संस्कार करने के बाद क्या किया है उसने, आ, आ, और याकूब ने उसी कब्र पर एक खंभा खड़ा कर दिया, राहेल की कब्र का वही खंभा उसका नाम डाला है। इधर हम देख सकते हैं कि याकूब उसको खंभा कर दिया, खड़ा कर दिया है। बहुत दुखी के साथ उसने ये किया होगा, क्योंकि वो राहेल से सबसे ज़्यादा प्रेम करता था, है ना। इसलिए वो, वो दुखी के साथ हम जानता है कि प्रिय विश्वासियों, हमारे जीवन में ऐसी हो जाता है, हम सब कुछ ये अभी अच्छा है, प्रभु का प्रेम में आ गया है, बदल के अनुभव में आ गया है, कनान देश में आ गया है, उसका पुराना वो स्वभाव को उसने बदल दिया है, सब कुछ अच्छा है, वो पहला प्रेम में वो वापस आ गया है। उसी के साथ साथ ऐसा क्यों हुआ है?
बहुत बार हम ऐसी सोचता है हमारा मसीही जीवन बहुत आश्वासप्रद है, कोई तकलीफ नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। परंतु एक बात को हम समझना है, जो कोई परमेश्वर के ऊपर भरोसा रखते हुए जीवन बिताता है उसी के जीवन में हमेशा हमेशा कोई ना कोई चैलेंजेस आता रहेगा, आते रहेगा। कभी भी वो हम छोड़ नहीं सकता है, है ना। हम ऐसी नहीं सोचे हमारे जीवन प्रभु के साथ अच्छा है इसलिए हम बहुत सारा प्राइस हमको मिलेगा, कंफर्ट जीवन हमको मिलेगा, हैं। परंतु हम जानता है कि परमेश्वर का वचन में ऐसा नहीं लिखा है। कभी भी सबके साथ बहुत सारा समस्या और तकलीफ आता है। प्रभु यीशु मसीह ने बोला मुझे पीछे और लेने के कारण तुम लोगों को, अ, तकलीफ और क्लेश आ जाएगा, उसके अलावा कोई भी नहीं आता है। परंतु इधर हम देख सकता है कि उसी के साथ साथ जीवन में तकलीफ परेशानी आया। जब कोई परमेश्वर के साथ अच्छी वातावरण में अच्छी एक, अ, जीवन बिताता है, प्रिय भाइयों बहनों, कभी भी हमारा जीवन एक इजी चेयर का अनुभव नहीं है, एक, अ, क्रूस की अनुभव है, है ना। इसलिए प्रभु यीशु मसीह ने खुद ही बोला है, मुझे पीछे होने वाला, अ, चेला बनने वाला अपना क्रूस उठाकर मेरे पीछे आए। तकलीफ है, परेशानी है, बहुत सारा समस्या है, ऐसा बात सोचे हम प्रभु में आएगा तो ऐसी होता है। आजकल हम जानता है कि प्रॉस्पेरिटी हो गॉस्पेल है ना, ऐसे उसी में ऐसे समझ आता है प्रभु में आ जाओ, वो, तुम लोगों को वो मिलेगा, ये मिलेगा, कोई तकलीफ नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, गाड़ी मिलेगा, घोड़ा मिलेगा, धन मिलेगा, दो दो करोड़ मिलेगा, ऐसी ऐसी वायदा ये करता रहता है। प्रिय भाइयों बहनों, ये सब झूठ की बात है, ये सब झूठ की बात है। परमेश्वर ने कभी भी ऐसा नहीं बोला है तुम्हारे जीवन में ऐसी एक अच्छा अवस्था आएगा, तुम्हारे जीवन में तकलीफ और परेशानी है, परंतु परमेश्वर उसी के बीच में भी हमको संभालता है, हाथ पकड़ के हमको संभालता है, देखने हाथ में हमको संभाल कर रखा हुआ है। इसलिए हम परमेश्वर को धन्यवाद करें। जब हम प्रभु यीशु मसीह के पास पहुंचेगा, जब हमारा ये तकलीफ, हमारा ये दर्द, हमारा ये वेदनाएं, रोने का आवाज, ये सब खत्म हो जाता है। इसलिए प्रिय भाइयों बहनों, इस दुनिया में कोई भी हमसे बोले तुम्हारा जीवन में प्रभु में आए तुमको ये मिलेगा वो मिलेगा, कभी भी वो विश्वास ना करना, वो झूठी बात है। इसलिए हम परमेश्वर के ओर तकलीफ परेशानी उठाते हुए जीवन बिताने के लिए परमेश्वर हमको सहायता करे। इस वचन के द्वारा उनकी बड़ी नाम की महिमा हो।